नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल चैनल इन खबर। मैं अभिषेक पांडे। आज हम बात कर रहे हैं संत कबीर नगर में हुई हाथापाई के बारे में। जी हां, संत कबीर नगर में एक बैठक के दौरान बीजेपी के विधायक और सांसद के बीच हाथापाई हो गई। यह हाथापाई इस हद तक पहुंच गई कि एक दूसरे को जूते से मारने तक की नौबत आ गई और एक दूसरे को थप्पड़ और लात घूंसों से मारने की नौबत आई। एक पुलिसकर्मी ने दोनों का बीच बचाव करते हुए लड़ाई को छुटवाया। आपको बता दें कि इस बात को लेकर सियासत इतनी गर्म हो चुकी है कि चारों तरफ केवल यही चर्चा हो रही है कि बीजेपी के बीजेपी पार्टी के सांसद और विधायक ऐसा काम कर रहे हैं। आपको बता दें कि इस बात को लेकर सियासत बहुत ज़्यादा गर्म है। वहीं सपा इस पे कह रही है कि यह हार का हार की आशंका का नतीजा है, बीजेपी हताश हो चुकी है और इस वजह से बीजेपी के कार्यकर्ता ऐसा काम कर रहे हैं और पार्टी के मेंबर्स ऐसा काम कर रहे हैं। वहीं बीएसपी ने इस पर कहा कि ये इंटरनल सर्जिकल स्ट्राइक की जा रही है। बीजेपी ने तंज कसते हुए कहा कि ये आपस की लड़ाई को ये इंटरनल सर्जिकल स्ट्राइक बता रही है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर पार्टी के बड़े किसी अधिकारी की बात सामने नहीं आई कि वो इस बात को लेकर क्या एक्शन लेते हैं। फिलहाल सभी की नज़रें इस वक्त बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह के ऊपर टिकी हैं कि वो इस मामले को किस प्रकार लेते हैं और इसके ऊपर अपना क्या फैसला सुनाते हैं। वहीं दूसरी ओर मांग उठ रही है कि बीजेपी में जो दो कार्यकर्ता लड़े हैं उन दोनों ही को पार्टी से अलग कर दिया जाए। अब ऐसी एक तरफ मांग उठ रही है कि पार्टी के कार्यकर्ता को अलग कर दिया जाए जो एक सांसद और एक विधायक है। अब ऐसे में देखना होगा कि अमित शाह इस पूरे मामले को किस प्रकार लेते हैं। वहीं दूसरी ओर लोग मोदी की तरफ भी देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी पार्टी के विधायक और सांसद को किस प्रकार से देखते हैं जिन्होंने इस प्रकार का घिनौना काम किया है। सब यही भी जानना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्या फैसला लेते हैं और वो बीजेपी सांसद और विधायक को किस प्रकार से दंडित करते हैं। साथ ही साथ आपको बता दें कि इस मार पिटाई का वीडियो भी इस समय इंटरनेट पर खूब वायरल हो रहा है और चारों तरफ फैला जा रहा है और ये यूट्यूब ये फेसबुक, ट्विटर और हर जगह हर सोशल नेटवर्क पे ट्रेंड कर रहा है और लोगों में धीरे धीरे ये शेयर होता चला जा रहा है और लोग इस बात को लेकर बीजेपी की खिल्ली उड़ाते नजर आ रहे हैं। और बीजेपी इस समय केवल एक मजाक बनकर सभी के बीच रह गई है कि पार्टी के सांसद और विधायक जब आपस में लड़ जा रहे हैं तो वो जनता की सेवा क्या करेंगे। अब ऐसे में देखते हैं कि इस पूरे मामले को बीजेपी के बड़े अधिकारी और पदाधिकारी किस प्रकार लेते हैं। अगली अपडेट के लिए बने रहिए हमारे चैनल इन खबर पर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल इन खबर को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।